जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, जल्दी ही शनिदेव मकर राशि में वक्री से मार्गी होने वाले हैं और शनि का किसी भी तरह का परिवर्तन, चाहे उनका वक्री होना हो या उनका मार्गी होना, अस्त होना या उनके नक्षत्र का परिवर्तन, यानी शनि किसी भी तरह के परिवर्तन करता है तो उसका बहुत अधिक इफेक्ट सभी राशि के लोगों पर पड़ता है। ज्योतिष शास्त्र में शनि ग्रह को बहुत महत्वपूर्ण माना गया है। बेहद धीमी गति से चलने वाले ग्रह हैं और इस किसी भी एक राशि से दूसरी राशि में परिवर्तन करने के लिए इनको करीब करीब ढाई वर्ष का समय लगता है और इसीलिए इतनी धीमी गति से चलने के कारण इनका प्रभाव लोगों के ऊपर काफी देर तक भी रहता है। अब शनि का ये मार्गी होना सभी बारह राशि वाले जातकों पर प्रभाव डालेगा, लेकिन बारह में से चार राशियां ऐसी होंगी जिनके ऊपर सबसे अधिक शुभ प्रभाव शनि का होने वाला है। शनिदेव अभी मकर राशि में वक्री स्थिति में है। अक्टूबर के महीने में ये मार्गी होंगे और शनिदेव के मकर राशि में मार्गी होने से इन चार राशि वाले लोगों को जबरदस्त सफलता मिलने के संकेत हैं। तो उन्हीं चार राशि के लोगों के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहती हैं। तो जिन चार राशियों की हम बात कर रहे हैं उनमें जो सबसे पहली राशि है वो है मंगल की राशि मेष राशि। मेष राशि के लोगों के ऊपर शनिदेव अगले महीने अक्टूबर के महीने से काफी मेहरबान रहने वाले हैं। अक्टूबर में शनि का मकर राशि में मार्गी होना मेष राशि के लोगों के लिए किसी वरदान से कम नहीं होगा, क्योंकि शनि आपकी कुंडली के दसवें भाव में मार्गी होने जा रहे हैं और जो कुंडली का दसवां भाव होता है वो आपके कार्य क्षेत्र से जुड़ा होता है, आपके व्यापार से, आपकी नौकरी से, आपके कर्म क्षेत्र से जुड़ा है। ऐसी स्थिति में सूर्य का मार्गी होना यानी कि सीधी चाल चलना आपके व्यापार में अच्छा मुनाफा कराएगा। जो आपका नुकसान हुआ है पिछले कुछ समय में शनि के वक्री होने के बाद, वो आपके सभी नुकसान पूरे होंगे। नौकरी करने वाले लोगों को प्रमोशन मिल सकता है, आपको कई और मौके मिल सकते हैं। जो बेरोजगार जातक हैं इस राशि के, उनको नौकरी मिलने के मौके मिल सकते हैं। मान सम्मान और धन में वृद्धि के संकेत भी बन रहे हैं। शनि के मार्गी होने पर भाग्य का साथ भी मेष राशि के लोगों को देखने को मिलेगा। और वैसे भी मंगल का जो प्रभाव है वो इस अक्टूबर के महीने में बहुत ही उत्तम रहने वाला है।
लेन देन के मामले में भी आपके हाथ कुछ अच्छे मौके मिल सकते हैं। तो आपके लिए हर तरह से शनि बहुत ही ज़्यादा फेवरेबल रहेंगे। छात्रों की अगर बात करें तो छात्रों के लिए भी ये समय बहुत अच्छा है। जो हायर एजुकेशन से जुड़े बच्चे हैं, उनके लिए बहुत ही अनुकूल ये समय बना हुआ है। आपके प्लेसमेंट आपके अच्छी जगह पर हो सकता है। अगर आप करियर की शुरुआत करना चाहते हैं तो ये समय, ये महीना आपके लिए बहुत उत्तम है। यानी इस महीने में शनि के मार्गी होने के बाद का समय आपके लिए बेहद उत्तम रहने वाला है। अब दूसरी राशि की बात करते हैं। दूसरी जो राशि है वो है गुरु की राशि, धनु राशि। शनिदेव की जो दृष्टि है वो आपके लिए बेहद शुभ है। आपकी राशि से कुंडली के दूसरे भाव में शनि विराजमान है और वहीं अक्टूबर के महीने में वो मार्गी हो जाएँगे। ऐसे में इस राशि के लोगों को अपने करियर में बिज़नेस करते हैं तो अपने बिज़नेस में कई तरह के सुनहरे अवसरों की प्राप्ति हो सकती है। जो दूसरा भाव होता है वो धन का भाव होता है और इस तरह से शनि का मार्गी होना आपके कुछ रुके हुए कार्यों को पूरा कराएगा और उनके ज़रिए धन प्राप्ति का योग बनाएगा। आपके कामों में सफलता मिलेगी। इस दौरान आपको कहीं से अपना अटका हुआ पैसा भी वापस मिल सकता है। आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार देखने को मिलेगा। नौकरी में वरिष्ठ अधिकारी आपके कामकाज की प्रशंसा करेंगे, जिससे आपके लिए प्रमोशन के रास्ते भी खुल सकते हैं और धन में वृद्धि होने के संकेत भी बने हुए हैं। धनु राशि के जो स्वामी हैं वो गुरु बृहस्पति हैं। गुरु, बृहस्पति और शनि, ये दोनों मित्र की राशि हैं। एक दूसरे के सपोर्टिव, एक काम बिगाड़ती है तो दूसरा काम बनाती है। और धनु राशि के लोगों के लिए यहाँ उनकी राशि के स्वामी के मित्र की उससे भी बेहद अच्छे लाभ आपको देखने को मिल सकते हैं। अब तीसरी राशि के बारे में बात करते हैं। तो तीसरी जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के स्वामी शनि ही हैं और आपके बारहवें भाव में मकर राशि में अभी शनि विराजमान है। अक्टूबर के महीने में जैसे ही शनि मार्गी होते हैं तो आपके भाग्य में बढ़ोतरी होगी, जिसका लाभ नौकरी पेशा जातकों को भरपूर मिलेगा। बिज़नेस करने वाले जातकों की आय में भी अच्छा इजाफा देखने को मिल सकता है। करियर में एक अच्छी ग्रोथ आपको देखने को मिलेगी। धन लाभ के कई मौके भी मिलेंगे। यात्राओं का योग भी बनेगा। विदेश यात्रा भी हो सकती है या इस राशि के जो स्टूडेंट हैं उनको घर से दूर जाकर पढ़ाई करने का मौका भी मिल सकता है। जो बेरोजगार जातक हैं और काफ़ी समय से रोज़गार का इंतज़ार कर रहे थे, उनके लिए शनि के मार्गी होने के बाद काफ़ी स्थितियों में सुधार आएगा। आपके लिए इस दौरान अच्छे लाभ के योग बनेंगे, लाभ के मार्ग प्रशस्त होते हुए दिखाई देंगे और शनि के उपाय करना भी आपके लिए बहुत उत्तम होगा, जो मैं वीडियो के अंत में आपको बताने वाली हूँ। चौथी और अंतिम राशि मीन राशि है। ये भी गुरु की ही राशि है और इस राशि के लिए शनि का मार्गी होना किसी सपने के पूरे जैसे होने से कम नहीं है। आपको भाग्य का पूरा साथ मिलने वाला है। अपने हर एक काम काज में अच्छी सफलताएँ देखने को मिलेंगी। शनि आपकी राशि से ग्यारहवें भाव में मार्गी होने जा रहे हैं। ग्यारहवा भाव जो होता है वो लाभ का भाव होता है। लाभ के भाव में अभी तक वक्री थे। जिन कामों में आपके आ, कुछ रुकावट आ रही थी, यानी बनते बनते काम आपका बिगड़ जा रहा था या फिर किसी वजह से काम धंधा आपका चौपट हो गया था, अब उनमें आपको राहत देखने को मिलेगी। क्योंकि ये ग्यारहवा जो भाव है आय का भाव है, लाभ का भाव है। शनि का मार्गी होना, सीधी चाल चलना, यानी कि हर एक काम को अब ये सीधे तरीके से आपके लिए करने का योग बना रहे हैं। आपकी इनकम में इसके बाद अच्छी बढ़ोतरी होने के संकेत बने हुए हैं। इस राशि के जो जातक बिज़नेस करते हैं तो बिज़नेस करने वाले जातकों के लिए भी अच्छी योजनाएँ मिल सकती हैं, जिससे उन्हें अच्छा मुनाफा देखने को मिलेगा। आगे आने वाला समय, अक्टूबर माह से आगे आने वाला समय आपको अच्छे फल देने वाला साबित होगा। और ये गुरु की राशि है। गुरु अभी मीन राशि में ही विराजित हैं और ग्यारहवें भाव में आपके जो शनि है वो विराजित हैं। इसका भी प्रभाव आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि गुरु की जो मित्र राशि है, शनि राशि, वहाँ आपके लिए आ, कुछ ऐसे कामों को पूरा करने का योग भी है जिन्हें आप काफी समय से पूरा करना चाहते थे। तो कुल मिलाकर इन चार राशि के लोगों के लिए ये समय काफी बलवान होने वाला है। उपाय आप जरूर कर सकते हैं। मजदूर वर्ग की सेवा करना शनि का सबसे अच्छा उपाय है, तो इस एक उपाय को आप जरूर करें। किसी भूखे को खाना खिलाएँ, ऐसे कार्य आप कर सकते हैं। साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें।